नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम angel one मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू ipo apply करने का कंप्लीट प्रोसेस देखने वाले हैं। साथ ही हम देखेंगे ipo apply करते समय आपसे कोई मिस्टेक हो जाती है, यानी आपसे कोई गलती हो जाती है, उसको कैसे ठीक किया जाता है, इसके बारे में भी हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको angel one मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास में इसमें डीमेट एंड ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट इसका अकाउंट ओपन करने का लिंक दिया गया है, डायरेक्टली आप लोग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उसके बाद में जैसे ही आप लोग इसे ओपन करोगे दोस्तों इस मोबाइल एप्लीकेशन को, तो आप लोग इसमें mobile number and four digit pin के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद में आपको इसका होम इंटरफेस कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। आपको ये होम सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। नीचे की साइड में एक ipo का ऑप्शन दिया गया है दोस्तों म्यूचुअल फंड के पास में। देखिए ipo का ऑप्शन है म्यूचुअल फंड के पास में, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग ipo के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे देखिए ओपन एंड अपकमिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और इसमें आपको नीचे की साइड में जो भी फिलहाल ipo ओपन है या फिर अपकमिंग ipo आने वाले हैं उन सभी की आपको नीचे की साइड में लिस्ट शो करेगी, जो आप लोग यहाँ पे चेकआउट है वो कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अभी डोम्स इंडस्ट्रीज़ का ipo आया हुआ है तो इसका नेम आपको देखने को मिल रहा है। इंडिया शेल्टर फाइनेंस का ipo आया हुआ है, इसका आप लोग चेक कर सकते हैं। नीचे में देखिए आपको क्लोजिंग डेट भी दी गई है, जो भी ipo कंपनी का नेम दिया गया है दोस्तों उसके नीचे में देखिए ये क्लोज कब होगा, इसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना चाहिए वो आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। कितना सब्सक्रिप्शन इसमें हो चुका है वो भी आपको यहाँ पे इस ipo कंपनी के नीचे में लिखा हुआ आ रहा है। तो ओपन एंड अपकमिंग के सेक्शन में जो भी फिलहाल ipo आए हुए हैं या फिर आने वाले हैं उनकी लिस्ट दी गई है। इसके अलावा दोस्तों जो भी ipo में आपने अप्लाई किया है, ऑर्डर लगा दिया है, उसको देखने के लिए आपको यहाँ पे देखिए पास में ऑप्शन दिया गया है ipo ऑर्डर्स का। इस पे आप लोग क्लिक करके और आप लोग ipo आपने जो भी अप्लाई कर दिए हैं उनको आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों किसी भी ipo में आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो उस कंपनी के ipo के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डोम्स इंडस्ट्रीज़ के ipo में अप्लाई करना चाहता हूँ तो इस पे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। आपके पास में जो भी आप, आप ipo apply करना चाहते हैं तो उसका नेम शो करेगा आपके पास में, उस पर आपको अप्लाई करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे डोम्स इंडस्ट्रीज़ के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, उसके बाद में दोस्तों देखिए इस कंपनी से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट डेट है, मिनिमम इन्वेस्टमेंट है, जैसे कि मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना चाहिए, प्राइस रेंज क्या है दोस्तों, मैक्सिमम लोड कितना रहेगा और इश्यू साइज़ कितने का है वो आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं। उसके बाद में आप लोग थोड़ा ऊपर स्लाइड करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स देखने को मिलेगी इस ipo की, जैसे कि इसकी opening date, closing date, allotment कब होगा, लिस्टिंग कब होगी, ये सारी इंपॉर्टेंट डेट आप लोग ipo में अप्लाई करने से पहले है वो चेक कर लीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों आपको नीचे की साइड में अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो ब्लू कलर में लिखा हुआ आ रहा है अप्लाई नाउ का, इस पे आपको क्लिक करना है।
उसके बाद में दोस्तों सबसे ऊपर में आपको पूछा गया है एंटर लॉट्स का ऑप्शन दिया गया है। आपको यहाँ पे देखिए एक एंटर कर देना है, एंटर लॉट्स में आपको वन एंटर कर देना है और साइड में आपको लिखा हुआ आ रहा है वन लॉट साइज एटीन शेयर, यानी एक लॉट में इसमें आपको मिलेंगे अठारह शेयर मिलेंगे। तो आप लोग यहाँ पे एक एंटर कर दीजिएगा। अगर आप लोग एक से ज़्यादा आप लोग यहाँ पे लॉट एंटर करोगे तो भी आपको एक ही लॉट मिलने वाला है। अगर आपको अलॉटमेंट मिलेगा तो भी आपको एक ही मिलेगा। अगर आपका ipo ओवर सब्सक्राइब हो जाता है तो अब पहले आपको एक ही लॉट है वो मिलता है दोस्तों, इसीलिए एक लॉट आप लोग यहाँ पे एंटर कर दीजिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली प्राइस देखने को मिल जाएगी। इन्वेस्टर टाइप में आपको यहाँ पे इंडिविजुअल देखने को मिल रहा है। जिस भी कंपनी का ipo आया है, अगर आप उसमें एम्प्लॉय है, काम करते हैं, तो फिर आप लोग यहाँ पे इंडिविजुअल की जगह इन्वेस्ट जो एम्प्लॉय है उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम इंडिविजुअल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो एक आपको यहाँ पे एम्प्लॉय का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। अगर उस कंपनी में आप लोग काम करते हैं, एम्प्लॉय है, तो फिर आप लोग एम्प्लॉय सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो हम लोग नॉर्मली है वो इंडिविजुअल को ही सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में दोस्तों नीचे की साइड में यूपीआई आईडी का ऑप्शन दिया गया है, एंटर यूपीआई आईडी। आप लोग अपना यूपीआई आईडी यहाँ पे एंटर कीजिएगा। जो भी यूपीआई एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, चाहे आप अपने बैंक का एप्लीकेशन यूज़ करते हैं या फिर दूसरा कोई यूज़ करते हैं जैसे कि फ़ोन पे यूज़ करते हैं, तो उसका आप लोग यूपीआई आईडी यहाँ पे एंटर कर लीजिएगा। अच्छा रहेगा दोस्तों आप लोग अपने बैंक का यूपीआई आईडी यूज़ कीजिएगा, ना कि कोई थर्ड पार्टी ऐप का यूज़ करते हैं, वो आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। ज़्यादा अच्छा आपके लिए तभी रहेगा जब कोई आपका ऑफिस बैंक है, उसका ऑफिशियल एप्लीकेशन है, उसका आप लोग यूपीआई आईडी यहाँ पे यूज़ करोगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो हम लोग अपना यूपीआई आईडी यहाँ पे सबसे पहले एंटर कर देते हैं। यूपीआई आईडी एंटर करने के बाद में दोस्तों नीचे की साइड में वेरीफाई यूपीआई आईडी का ऑप्शन दिया गया है। इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करके और आपको अपनी यूपीआई आईडी को यहाँ से वेरीफाई कर लेना है। जैसे ही आप लोग वेरीफाई करोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे ऑटोमेटिकली देखिए आपका नेम शो करेगा। जो भी आपने यूपीआई आईडी लगाई है वो किस नेम से है वो आपको ऑटोमेटिकली नेम है वो शो कर देगा। उसके बाद में आपको नीचे की साइड में अप्लाई फॉर ipo के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इससे पहले आपको पेमेंट चेक कर लेना है दोस्तों कि आपको इसमें कितना पेमेंट है वो करना पड़ेगा। जैसे कि इसमें नी-, नीचे लिखा हुआ आ रहा है टोटल पेबल अमाउंट 14,222 का आ रहा है, तो आप लोग पेमेंट चेक कर सकते हैं। उसके बाद में अप्लाई फॉर ipo के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों नीचे की साइड में देखिए आपको कंफर्म योर बिड का ऑप्शन दिया गया है और नीचे में आपको प्रोसीड का ऑप्शन दिया गया है, तो आपको यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपका यहाँ पे ऑर्डर है वो प्लेस सक्सेसफुली हो चुका है। आपको यहाँ पे नीचे की साइड में लिखा हुआ आ रहा है व्यू ऑर्डर स्टेटस में, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहले आप लोग देखोगे you will receive the notification on your UPI app, यानी आपके मोबाइल एप्लीकेशन जो भी आपका यूपीआई एप्लीकेशन है उसमें आपको नोटिफिकेशन रिसीव हो चुका है। वहाँ पे आप लोग क्लिक करके और पेमेंट कर दीजिएगा। यानी जो भी आपने यूपीआई आईडी लगाई है उस मोबाइल एप्लीकेशन में आपको एक रिक्वेस्ट चली गई है पेमेंट की, वहाँ से आपको नोटिफिकेशन के सेक्शन में जाके और आपको वहाँ से पेमेंट कर देना है, या फिर आप लोग अपना एप्लीकेशन ओपन करोगे तो डायरेक्टली आपको स्क्रीन पे भी नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, वहां से आप लोग सक्सेसफुली पेमेंट है वो कर दीजिएगा। जैसे ही आप लोग पेमेंट कर दोगे दोस्तों, यहाँ पे पेमेंट है वो अप्रूव हो जाएगा और आपका ipo है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने ipo apply करते समय कोई भी आपने मिस्टेक कर दी है, जैसे कि आपने यूपीआई आईडी गलत एंटर कर दी है, कोई भी आपने मिस्टेक की है, उसको ठीक कैसे किया जाता है, इसके लिए दोस्तों आपको फिर से ipo के सेक्शन में आना है और इस बार दोस्तों आपको क्लिक करना है ipo ऑर्डर्स के सेक्शन पे। जैसे ही आप लोग ipo ऑर्डर के सेक्शन पे क्लिक करोगे, जो भी आपने ipo apply किया है उसमें आप लोग देखोगे आपको यहाँ पे नेम शो कर रहा है डॉम्स इंडस्ट्री लिमिटेड। आप जो भी ipo आप अप्लाई करोगे उसका नेम शो करेगा। इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे की साइड में देखिए मॉडिफाई का ऑप्शन दिया गया है। इस ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करके, इस ऑप्शन पे क्लिक करके और आपने जो भी मिस्टेक की है उसको आप लोग ठीक कर दीजिएगा। जैसे कि आपने यूपीआई आईडी ठीक नहीं लगाई है तो उसको आप लोग यहाँ पे लगा सकते हैं। प्राइस वगैरह आपने कोई भी सही नहीं लगाया है तो वो आप लोग लगा सकते हैं। एंड दोस्तों आप लोग हमेशा जो भी ipo का कट ऑफ प्राइस रहता है उसको आप लोग एंटर कीजिएगा, क्योंकि जब तक कट ऑफ प्राइस तक अगर अलॉटमेंट मिलता है तो भी आपके चांसेस रहेंगे, नहीं तो आप लोग जो नीचे का प्राइस लगाओगे तो उसमें आपके चांसेस है वो बहुत ही कम रहने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादातर ipo का जो प्राइस है वो ऊपर चला जाता है, तो इसलिए कट ऑफ प्राइस तक हमें अलॉटमेंट मिलने के चांसेस रहे। तो इस तरीके से आप लोग मॉडिफाई भी कर सकते हैं। अगर आपको काफ़ी देर तक किसी भी ipo का नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आप लोग क्या करेंगे दोस्तों, ipo के ऑर्डर सेक्शन में आके और आप लोग इस ipo पे क्लिक करेंगे, जो भी ipo आपने अप्लाई किया है इस पे क्लिक करके और आप लोग कैंसिल के ऑप्शन पे क्लिक करके और आप लोग दोबारा से ओपन ipo में जाके और फिर से आप लोग अप्लाई करके और उसको आप लोग ट्राई कीजिएगा। अगर आपको काफ़ी देर तक नोटिफिकेशन नहीं आता है तो ही आपको करना है, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन तक वेट करना है और आ जाता है तो उसका आपको सक्सेसफुली पेमेंट है वो कर देना है। उसके बाद में दोस्तों जब भी आपको ipo का अलॉटमेंट होता है, अलॉटमेंट का जो भी डेट दिया गया रहता है उस दिन आपको चेक करना है ipo की रजिस्ट्रार की वेबसाइट पे जाके। अगर आपको ipo का अलॉटमेंट मिलता है तो आपको लिस्टिंग वाले दिन आपको अपने मोबाइल एप्लीकेशन में जिस भी Demat Account से आपने अप्लाई किया है उसके पोर्टफोलियो में आपको चेक करना है, ipo देखने को मिलेगा, शेयर्स देखने को मिलेंगे, उन शेयरों को सेल कर देना है और सेल करने के बाद में आप अपना पैसा है वो बैंक में विड्रॉ कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों angel one मोबाइल एप्लीकेशन से ipo apply करने का प्रोसेस। इसके अलावा ipo से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे आपको ipo की पूरी प्लेलिस्ट दी गई है ipo डिटेल्स नेम से, उसको जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।